नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है सात मार्च सोमवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje 8 मार्च को अपना बर्थडे मनाएंगी। इस दिन महिला दिवस भी है। ऐसे में बड़ी तादाद में महिलाओं की भीड़ कार्यक्रम में बुलाई गई है। राज्य कैंप के विधायकों, पूर्व विधायक, नेता, कार्यकर्ता और समर्थक बूंदी के केशवराय पाटन में इस आयोजन को बड़े शक्ति प्रदर्शन के तौर पर मनाने की तैयारी कर रहे हैं। राजस्थान में 2023 में विधानसभा चुनाव होना है, इसलिए इस रैली को चुनावी तैयारियों की शुरुआत के तौर पर भी देखा जा रहा है। यूक्रेन के सूमी में फंसे इंडियन स्टूडेंट्स को जल्द ही निकालने की तैयारी है। यूक्रेन स्थित भारतीय दूतावास ने रविवार रात सभी स्टूडेंट्स को तैयार रहने का निर्देश दिया है। इन्हीं में फंसे कोटा के कार्तिक नंदवाना ने बताया कि दूतावास की ओर से दिए गए मैसेज में कहा गया है कि सूमी में फंसे भारतीय छात्रों को पोल्तावा के रास्ते पश्चिमी सीमाओं तक सुरक्षित पहुंचाने के लिए भारतीय दूतावास की टीम पोल्तावा शहर में तैनात है। समय और तारीख जल्द ही जारी की जाएगी। खाटू श्याम जी का प्रसिद्ध मेला 6 मार्च से शुरू हो चुका है। रविवार को छुट्टी का दिन होने के कारण 2 लाख से ज़्यादा श्याम प्रेमियों ने दर्शन किए। खाटू में 15 मार्च तक राजस्थान के अलावा दिल्ली, हरियाणा, गुजरात, कलकत्ता, मध्य प्रदेश सहित देश भर से 25 लाख से ज़्यादा भक्त दर्शन करने आएंगे। प्रदेशवासियों के लिए राहत भरी खबर है। 3 साल से बंद इंटरस्टेट हवाई सेवा को सरकार ने दोबारा शुरू करने की तैयारी की है। जुलाई से जोधपुर, sriganganagar, बीकानेर और कोटा के लिए छोटे विमान उड़ान भरेंगे और किराया 2000 से 4000 रुपए के बीच होगा। राज्य सरकार जल्द ही इस संबंध में एयरपोर्ट प्रशासन और एयरलाइंस कंपनियों से बातचीत कर इंटरस्टेट हवाई सेवा को मूर्त रूप देगी। 3 साल पहले जयपुर से sriganganagar, जोधपुर, उदयपुर, कोटा, बीकानेर आदि शहरों के लिए फ्लाइट संचालित हो रही थी। राजस्थान सरकार राष्ट्रीय योजना के तहत बालिकाओं के जन्म से लेकर 12वीं तक की पढ़ाई के लिए पचास हजार रुपये की सहायता देगी। जन्म पर ढाई हजार रुपये और एक वर्ष के टीकाकरण के लिए ढाई हजार रुपये दिए जाएंगे। इसके बाद पहली से 12वीं की पढ़ाई के लिए पैंतालीस हजार रुपये मिलेंगे। शिक्षा विभाग ये फायदा उन बालिकाओं को देगा जिन्होंने इस योजना में पंजीकरण करवाने के साथ पहली क्लास में प्रवेश लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां डिजिटल इंडिया को बढ़ावा दे रहे हैं, वहीं जोधपुर नगर निगम दक्षिण ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने पर ही पाबंदी लगा रहा है। निगम दक्षिण आयुक्त के 2 दिन पहले जारी आदेश को लेकर बड़े करदाता असमंजस में हैं। आयुक्त अरुण कुमार पुरोहित ने आदेश जारी कर बकाया नगरीय विकास कर की राशि आरटीजीएस से स्वीकार करने और वसूलने पर पाबंदी लगा दी है। साथ ही करदाताओं को आरटीजीएस का खाता नंबर साझा नहीं करने की भी हिदायत दी है। कोटा नगर निगम अपनी आय बढ़ाने के लिए तो ज़्यादा प्रयास नहीं करता, लेकिन जो अनुदान सरकार से मिल रहा है उसके प्रति भी नगर निगम द्वारा ध्यान नहीं दिया जा रहा है। बात नगर निगम की बंधा स्थित गौशाला की है। वर्षों से चल रही इस गौशाला का पहले रजिस्ट्रेशन नहीं था। 2 साल की मशक्कत के बाद निगम की गौशाला का रजिस्ट्रेशन करवाया गया। अब रजिस्ट्रेशन हो गया, लेकिन राज्य सरकार की तरफ से मिलने वाला 4 करोड़ रुपए का अनुदान आज तक नहीं मिल पाया है।
अलवर का ये स्कूल अब इंद्रधनुष जैसा दिखता है। इंजीनियर राजेश लवानिया कहते हैं कि बच्चों को रंग बिरंगी दीवारें आकर्षित करती हैं। दीवारों पर बने शैक्षिक चित्रों से बच्चे अच्छी बातें सीखते हैं। स्कूल की दीवार पर हर रंग कुछ कहता है। साहोड़ी ग्राम पंचायत के सरकारी स्कूल के नामांकन में पिचहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। प्रधानाचार्य किरण के अनुसार पहले दो सौ छियासी बच्चों का नामांकन था, अब नामांकन पाँच सौ है। स्कूल पहले दसवीं तक किया गया, फिर साहोड़ी ग्राम पंचायत बनी तो ये स्कूल बारहवीं तक किया गया। कुछ ही समय में स्कूल का कायाकल्प हुआ है। सिविल सर्विसेज परीक्षाओं जैसे आईएएस, आरएएस की परीक्षाओं में प्रदेश के युवाओं का रुझान जबरदस्त देखने को मिला है। प्रदेश के युवाओं को सरकारी खर्चे पर कोचिंग की सुविधा उपलब्ध कराने को लेकर आ रहे आवेदनों की एनालिसिस में ये आंकड़े सामने आ रहे हैं। सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना में अगले सेशन से पाँच हज़ार सीटें बढ़ाने की घोषणा की है। इस पचास प्रतिशत की बढ़ोतरी से अब पंद्रह हज़ार छात्रों को नामी संस्थानों से प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने का मौका मिलेगा। योग एवं कथक के मिश्रण से योग गुरु डॉक्टर अशोक झा और उनकी पत्नी कथक गुरु डॉक्टर अनुरीता झा नृत्य की एक नई शैली तैयार कर रहे हैं। इसमें कथक और योग का अनूठा समन्वय किया गया है। नृत्य की इस कला का वे दोनों मिलकर प्रशिक्षण भी दे रहे हैं। उनके शिष्य इस कला का प्रदर्शन कई स्थानों पर कर चुके हैं। डॉक्टर अशोक व डॉक्टर अनुरीता झा का कहना है कि शास्त्रीय नृत्य की बहुत सी मुद्राएं योग के आसनों से मिलती जुलती हैं। बाल विवाह के लिए कभी बदनाम राजस्थान के लिए एक सुखद खबर है। वर्ष 2020 में राज्य में केवल तीन मामले दर्ज किए गए हैं। वर्ष 2019 में ये संख्या 19 थी, यानी कि पिछले साल की तुलना में इस वर्ष चौरासी पॉइंट बारह प्रतिशत कम मामले दर्ज किए गए हैं। साथ ही साल 2020 में राजस्थान में दर्ज बाल विवाह के मामले सभी पड़ोसी राज्यों की तुलना में सबसे कम हैं। अलवर शहर से करीब 18 किलोमीटर दूर ग्वालदा गांव आज भी देश की हजारों साल पुरानी परंपरा को जिंदा रखे है। बेटी की शादी में कन्यादान से लेकर बच्चा पैदा होने तक गायें दी जाती है। मेव बाहुल्य गांव में आज करीब 20 से अधिक घरों में 100 से अधिक गायें देखी जा सकती है। गांव में शायद ही ऐसा कोई घर हो जहां गाय नहीं मिले। ग्वालदा गांव के पंच मौसम दीन बताते हैं कि पचपन सौ घरों वाला ये गांव तिजारा मेवात में मेव बाहुल्य सबसे बड़ा गांव है। यहाँ पचानवे फीसदी से अधिक जनसंख्या मेव समाज की है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।